में हमें यहाँ पे rhombus का एरिया फाइंड आउट करना है, जिसके जो डायगोनल्स हैं वो दिए गए हैं x plus two and x minus seven ठीक है? तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ डायगोनल वन, ठीक है? मैं लिख लेता हूँ इधर डी वन। तो डायगोनल वन कितना है यहाँ पे? ये है एक्स प्लस टू सेंटीमीटर और जो डायगोनल टू है वो दिया गया है हमें एक्स माइनस सेवन सेंटीमीटर, ठीक है? ये फर्स्ट डायगोनल, ये सेकंड डायगोनल। तो area of rhombus, area of rhombus हम निकाल लेते हैं। तो ये होगा हमारे पास एरिया क्या है इसका, इसको मतलब rhombus का जो एरिया है, एरिया निका, निकालने का फॉर्मूला, ठीक है? तो ये होगा हमारे पास one by two multiply product of diagonals, मतलब D one multiply D two. तो यहाँ पे मैं राइट कर देता हूँ one by two multiply diagonal one कितना है, ये है x plus two and diagonal two है हमारे पास एक्स माइनस सेवन। अभी क्या करते हैं हम यहाँ पे इनको मल्टीप्लाई कर लेते हैं x plus two and x minus seven को। तो एक्स का हम इन दोनों में मल्टीप्लाई करेंगे, तो पहले एक्स का मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, तो यहाँ पे प्लस, यहाँ पे प्लस, तो प्लस ही रहेगा, ठीक है? तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर एंड अब हम क्या करते हैं एक्स का सेवन में मल्टीप्लाई करते हैं, तो यहाँ पे प्लस, यहाँ पे माइनस, तो plus minus minus seven into x seven x. Two से करते हैं तो यहाँ पे प्लस, यहाँ पे प्लस, तो प्लस ही रहेगा, टू इंटू एक्स ये हो जाएगा two x and plus minus mine ये हो जाएगा माइनस मल्टीप्लाई करके एंड टू सेवन जा आ जाएगा फोर्टीन, ठीक है? तो आगे लेता हूँ मैं इसको, तो वन अपॉन टू मल्टीप्लाई ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ये माइनस का सेवन और ये प्लस का, ये minus seven x and plus two x, तो प्लस माइनस माइनस करेंगे तो सेवन में से टू जाएगा तो फाइव एक्स बचेगा। बड़े नंबर के साथ जो साइन है वो यहाँ पे लेंगे हम, ठीक है? बड़े नंबर के साथ क्या साइन है यहाँ पे माइनस है, तो यहाँ पे आएगा माइनस एंड माइनस फोर्टीन, ठीक है? तो ये आ जाएगा हमारे पास क्या, सेंटीमीटर में था ना, तो सेंटीमीटर स्क्वायर। तो जो rhombus का एरिया है वो हमारे पास आ गया one by two multiply x square minus five x minus fourteen centimetre square.